तो दोस्तो आज के इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे Realme के बजट न्यू गेमिंग स्मार्टफॉन के बारे में जो कि Realme 6S होगा वैसे तो गाइज कुछ दिनों तक का जा रहा था कि हमें Realme 6S डिवाइस इंडिया में देखने को नहीं मिलेगा लेकिन इस डिवाइस को FCC स काफी करीब है वैसे तो गाइज Realme अब तक 6S के अंदर करीब दीने स्मार्टफॉन को अल्रेडी लॉंच कर चुकी है जो कि Realme 6,6 Pro और 6i डिवाइस हमें पहले ही देखने को मिल चुका है लेकिन यहाँ पे आपको 6S डिवाइस में काफी कमाल की फीचर देखने को मिलेगा जो कि आपको इस प्रैस सिग्मेंट पे अभी तक को भी स्मार्टफॉन कमपणी हमें यह एस्पेक्स अफर नहीं किया है वैसे इस डिवाइस में हमें कुछ कम है देखने को मिलता है लेकिन यहाँ पे आपको गेमिंग के माला में किसी भी तरह का इसू देखने को नहीं मिल विश्यों में में सब्सक्राइब स्सक्राइब कि यहाँ पे आपको 6.5 3rd सब्सक्राइब सब्सक्राइब सकतके से लिए ौग 40देखने को Nhc यानि कि आपको पॉली का बैक देखने को मिल जाएगा जो कि ग्लोसी लुक के साथ आगा साथ ही आपको साइड मांटर फिंगर पीन सेंसर के सपोर्ट मिलेगा तो अब बात करें दिवाइस के में हाइलेटर फीचर के बारे में जो कि इसका पॉफॉमेंस होगा यहां पर आप आपको काफी कमाल का पॉफॉमेंस देखने को मिलेगा जहां पर आप किसी भी गेम को काफी एस्मूठी प्ले कर पाएंगे तो अब बात करें इस डिवाइस के पावर के बारे में तो यहां पर आपको फाइफ थाजन एमेस का बिग बैटरी का सपोर्ट मिलता है साथ मैं आ साथ ही आपको फ्रंट में 16 मेगा पितल का एसल पी शूटर देखने को मिल जाता है तो कैमरा भी आपको प्राइस के काफी अच्छे खासा देखने को मिलता है वहीं बात करें इसके यूजर इंटरिफेस के बारे में तो यह डिवाइस एंड़ाइटेन पर रन करेगा जो कि रियल में के खुद के वाइबर बेस्ट होगा और इसका बेस्ट मोडल आपको 4G प्लस 64 भी देखने को मिलता है तो लास्ट में बात करी जाए इसका प्राइजिंग के बारे में तो इसका प्राइजिंग आपको 10-11,000 देखने को मिल जाएगा और यहां पे आपको 10-11,000 के अंदर कापी अच्छे खासे स्पेसिफिकेशन देखने को मिलता है और मोस्ट चांस है कि यह डिवास हमें अगस्त के इसी में देखने को मिलेगा तो अगर आपको 10-11,000 के नीचे है तो यह डिवास आपके लिए एक बेटर हो सकता है तो आप इस डिवास के लिए कर सकते है तो आपको वीडियो काफी यूसफुल लगी होगे तो फिर मिलते आपसे नेक्स्ट वीडियो में